दोस्तों आज की कहानी है बहू ये घर मेरा है, इस घर में तुम्हारी नहीं मेरी चलेगी। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो। दफ्तर से लौटी तो दोनों बेटे बेटी में झगड़ा हो रहा था। इतने बड़े थे पर बात बात में झगड़ने लगते थे। एक तो दफ्तर के काम से थक कर आओ, रास्ते में घर पहुंचते ही घर के रात के खाने की टेंशन और घर में घुसते ही कुछ ना कुछ देखने को मिले। कभी दोनों बच्चे आपस में उलझते दिखते तो कभी दादी के साथ बहस चल रही होती। दोनों बच्चे किशोर अवस्था में थे, सो उर्मिला समझती थी कि उन्हें इस समय प्यार से समझना और समझाना पड़ेगा, पर उसके पति दोनों ही पुराने जमाने की तरह बच्चों की परवरिश करना चाहते थे। उनकी कोई बात सुने बिना ही अपना फैसला सुना देना। बहुत कहती कि अब जमाना बदल गया है, पर वे एक दोनों एक ना सुनते, ना सवाल ना जवाब, बस दोनों अपना फैसला सुना देते। नौकरी पैसा होने के बावजूद इस घर की सुख शांति के लिए उर्मिला ने हर बात को सिर झुकाकर स्वीकार किया। कई बार उसने आवाज भी उठाई जब जब उसे अपनी सास या पति के फैसले गलत लगे, पर हर बार की तरह उसे ये ही सुनने को मिलता, ये घर तुम्हारा नहीं, इस घर में तुम्हारी नहीं चलेगी, जो जैसा चल रहा है वैसे ही चलने दो। मायके में भी शिकायत किससे करती, माँ तो उसके विवाह से पहले ही चल बसी थी और पिताजी दिल के मरीज थे, उन्हें कोई दुख देना नहीं चाहती थी। छोटा भाई था, वो क्या दुख समझता था, सो चुपचाप निभाती चली गई। सच भी तो है कि घर तो हमेशा से ही लड़कियों का नहीं होता ना मायके में ना ससुराल में, पर अब अपने बच्चों के लिए एक माँ होने के नाते आवाज उठाने लगी थी और अब फिर से तानों की बौछार कुछ अधिक ही होने लगी थी। अगले दिन रविवार था। बेटी को अपने स्कूल के दोस्तों के साथ घूमने जाना था, पर फिर से हर बार की तरह सुदीप ने मना कर दिया। तुम नहीं जानती, एक बार छूट दो तो बच्चे बिगड़ जाते हैं, नहीं जाएगी रूही कहीं। हर रोज स्कूल भी तो जाती हैं, को एड स्कूल में है, अपना अच्छा बुरा समझती हैं, बारहवीं कक्षा में है, थोड़ा बहुत बाहर निकलेगी तभी तो अच्छे और बुरे की पहचान कर सकेगी। और कुछ महीनों के बाद तो कॉलेज रोज जाएगी, फिर तब भी तो एक विश्वास पर ही हमें उसको रोज भेजना होगा। उर्मिला ने समझाने की कोशिश की, तुम आजकल बहुत बोलने लगी हो, मैंने बोल दिया ना, रूही नहीं जाएगी तो बस नहीं जाएगी। ये घर मेरा है, इस घर में तुम्हारी नहीं मेरी चलेगी। हमेशा की तरह सुदीप ने अपना फैसला उर्मिला पर थोपते हुए कहा, मैं भी देख रही हूँ आजकल बहू बहुत जुबान चलाने लगी है। सासू माँ ने आग में घी डालते हुए कहा। चुपचाप आंखों में आंसू लिए रूही अपनी माँ को अपने लिए वकालत करते हुए डांट खाते देखती रही। सब दोस्त घूमने गए। शाम को उर्मिला ने रूही को अपने दोस्तों की आज की फोटो को आंसू भरी आंखों से निहारते देखा तो उसका दिल भर आया। उर्मिला पूरी रात करवट बदलती रही। सुबह ऑफिस भी गई तो मन नहीं लगा। उसकी अंतरात्मा उसको कसोट रही थी। अपने पैरों पर खड़े होने के बावजूद उसको कोई भी निर्णय लेने का हक नहीं था। शाम को घर जाकर खाने की मेज पर उर्मिला ने ऐलान किया, मैं कल ये घर छोड़ कर जा रही हूँ। मेज पर सन्नाटा छा गया। सुदीप चिल्लाया, अब ये क्या नया ड्रामा है? आज तक आपने अपनी बात कही, मैंने सुनी, अब आप मेरी बात सुनिए ध्यान से। जिस दिन से ब्याह कर आई अपनी सारी कमाई बैंक में डालती रही, कभी बच्चों की पढ़ाई के नाम पर तो कभी नया घर लेने के नाम पर तो कभी सासू माँ के इलाज के लिए तो कभी आपकी छोटी बहन की शादी के नाम पर। हर बार आप मेरा बैंक बैलेंस कम करते चले गए, जिसके लिए आपसे कोई शिकायत नहीं, क्योंकि हम दोनों की ये जिम्मेदारी थी और जिसमें मैंने दिल से बखूबी भूमिका निभाई। परंतु जब जब इस घर में कोई मैंने अपनी मन मर्जी करने की या कोई फैसला लेने की कोशिश की तो आपने हमेशा यही कहा, ये घर मेरा नहीं, इस घर में मेरी मर्जी नहीं चलेगी, मायके वाले परेशान ना हो। इसलिए मैं हमेशा चुप रह जाती भी तो कहाँ। एक लड़की को सिर छुपाने के लिए एक छत की आवश्यकता होती है और उस समय या तो मायके का सहारा मिले या फिर उसके सिर पर खुद की एक छत हो जिसमें वो अपने हिसाब से रह सके। इन दोनों के अभाव में वो ससुराल में चुपचाप सहती रहती हैं। मेरे साथ भी यही हुआ, पर मैं एक माँ हूँ और मैं रूही को अपने जैसा नहीं बनाऊंगी, इसलिए मैं अब उस घर में रहूंगी जो घर मेरा भी हो, जहां मेरे विचारों का भी सम्मान हो। उर्मिला ने अपनी बात समाप्त की और मैं भी तो सुनूं, अब तुम जाओगी कहाँ? तुम्हारी भाभी तो तुम्हें रखने से रही। अभी भी सुदीप का मर्द या पति का दम्भ हवा में हिलोरे खा रहा था। साफ पता चल रहा था कि अभी भी वो अपनी गलती मानने को तैयार नहीं था। आपको तो याद ही होगा ना, पिछले वर्ष जब पिताजी का देहांत हो गया था तो उन्होंने एक वसीयत लिखी थी जिसमें उन्होंने अपना पुराना मकान मेरे नाम लिखा था और कितनी चालाकी से आपने वो मकान बिकवाने की कोशिश की, पर उचित कीमत ना मिलने पर आपने उसको किराए पर चढ़वा दिया और जिसका हर माह का किराया आपके अकाउंट में आता है।
दस दिन पहले ही किराएदार ने मकान छोड़ दिया है और मैं अपने पापा के दिए हुए घर में रहने जा रही हूँ। वहाँ जहाँ मेरा बचपन गुजरा, वहाँ जहाँ मैं कुछ अपने ढंग से फैसले ले सकूँ। पूरी जिंदगी आपके घर परिवार की सेवा करने के बाद भी अगर मैं पराई और मुझे सिर्फ कर्तव्य कोई हक नहीं तो मैं अकेली ही भली। उर्मिला के इस जवाब से सुदीप और सासू माँ के पैरों तले जमीन खिसक गई। बहुत रोकने की कोशिश की और आज उर्मिला टस से मस नहीं हुई। सुबह उर्मिला के साथ रूही भी अपनी माँ के साथ चली गई। इस उम्र में ये सब अच्छा नहीं लगता बहू, लोगों की सोचो। सासू माँ ने समझाने की कोशिश की। पूरी उम्र लोगों की, मायके वालों की, ससुराल वालों की सोच की फिक्र में ही कोई सही फैसला नहीं ले पाई, पर अब और नहीं। जिस दिन आपके बेटे को लगेगा कि उसने वाकई में पूरे जीवन मेरे साथ अन्याय किया है और उनको दिल से पछताप हो, उस दिन भेज देना, मैं आ जाऊंगी। और हाँ, अब मेरे पापा के घर से अपनी नजरें हटा लीजिए। अब वह घर मेरे बाद हमेशा के लिए रूही का होगा। आज मुझे समझ आ गया कि एक लड़की के लिए एक सत के कितने मायने होते हैं। उर्मिला की इन बातों पर सासू माँ निःशब्द थी। तो दोस्तों, हमारी ये कहानी यहीं पर समाप्त होती है। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।